So guys, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्लब हाउस जो एप्लीकेशन है ये आपके मोबाइल में अगर वर्क नहीं कर रही है तो कैसे इसको ठीक करेंगे, आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। यहां पर 4 से 5 सेटिंग्स आपको बताऊंगा और आपकी जो ये एप्लीकेशन वर्क करने लग जाएगी आपके मोबाइल में। तो चलिए जान लेते हैं इस एप्लीकेशन को ठीक करने के लिए हमें क्या करना होगा। सबसे पहले गाइज आपको जो है अपने मोबाइल के जो है इंटरनेट को चेक कर लेना है। अगर आपको मोबाइल डाटा यहाँ पर ऑन है बंद कर लीजिएगा और फिर उसको ऑन करके देखिएगा, आपका डाटा चेक कर लेना है आपको। अगर आपका इंटरनेट अच्छा खासा चल रहा है आप वाईफाई कनेक्ट करके देखिएगा। अगर वाईफाई कनेक्ट करने के बाद भी नहीं चलता है तो समझ जाइए यहाँ पर इंटरनेट से रिलेटेड प्रॉब्लम नहीं है। Then आपको एक काम करना होगा, यहाँ पर डायरेक्टली अपने जो है प्ले स्टोर में आना है और यहाँ पर आपको क्लब हाउस सर्च करने के बाद जो है यहाँ पर अपडेट का ऑप्शन मिल जाएगा। इस एप्लीकेशन को आप अपडेट कर लीजिएगा। अगर आप अपडेट नहीं करेंगे तो आपको प्रॉब्लम आ सकती है गाइज, इसलिए अपने मोबाइल को जो है अपडेट कर लीजिएगा, इस एप्लीकेशन को अपडेट कर लीजिएगा। Then उसके बाद अगर आपने अपडेट कर लिया तो भी प्रॉब्लम आती है, then यहाँ पर मोबाइल की सेटिंग में आ जाइए। मैं अपने मोबाइल की सेटिंग में आ जाता हूँ। देख सकते हैं सेटिंग में आने के बाद कुछ इस तरह से आपको स्क्रॉल करना है नीचे और यहाँ पर ऐप्स पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद मैनेज ऐप्स पर क्लिक करना है। Then यहाँ पर आपको सर्च करना है क्लब हाउस एप्लीकेशन को, मैं कर लेता हूँ। आपको भी यहाँ पर सेम प्रोसीजर करना होगा जो मैं आपको बता रहा हूँ आपके मोबाइल में। और यहाँ पर जो है आपके पास जो है किसी भी कंपनी का मोबाइल हो, यहाँ पर सेम काम आपको करना होगा। क्लब हाउस में आने के बाद जो है यहाँ पर इस पर क्लिक करना है। Then उसके बाद स्टोरेज पर क्लिक करना है, क्लियर डाटा पर क्लिक करना है, क्लियर ऑल डाटा पर क्लिक करना है और ओके पर क्लिक कर देना है। अपने मोबाइल का क्लियर ऑल डाटा करने के बाद जो है ऐप परमिशन पर आना है। सभी परमिशंस को यहाँ से अलाउ कर देना है गाइज। देख सकते हैं जितनी भी परमिशंस होगी यहाँ से अलाउ कर दीजिएगा। उसके बाद जो है बैक आना है। बैक आने के बाद यहाँ पर जो है इसको चलाकर देख लेना है, आपकी जो एप्लीकेशन है वर्क करने लग जाएगी। Then उसके बाद भी वर्क नहीं करता है तो आपको जो है काम और कर लेना होगा। अपने मोबाइल में बैक आने के बाद जो है यहाँ पर अबाउट फोन में आना है। Then उसके बाद जो है MIUI version पर क्लिक कर देना है और अपने मोबाइल का सॉफ्टवेयर देख लेना है अपडेट है या नहीं। अगर ये अपडेट नहीं है तो इसको जो है अपडेट कर लीजिएगा, जो भी लेटेस्ट वर्जन होगा इसको अपडेट कर लीजिएगा। ठीक है, बस यही आपको काम करना और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी गाइज। बस आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love you all.